Welcome to banking beats. अगर आप यूनियन बैंक में एक सेविंग अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं तो यूनियन बैंक का सेविंग अकाउंट फॉर्म है, ये भर के आपको बैंक में जमा करना पड़ेगा। आज की इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि अगर आप यूनियन यूनियन बैंक में अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं तो आपको फॉर्म किस तरह से भरना है, ठीक है। ये छः सात पेज का एक फॉर्म होता है, इसके, इसे भर के आपको बैंक में जमा करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं सारा बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपको फॉर्म भर के जमा करना है। लेकिन फॉर्म भरने से पहले कुछ ज़रूरी बातें मैं आपको बता दूँ कि जो भी आपको ये फॉर्म भरना है ब्लैक या ब्लू इंक से भरना है, ठीक है। लेकिन साइन जहाँ पे करना है आपको ब्लैक इंक से करना है, ठीक है। फॉर्म में लिखा हुआ है तो आपको ये ब्लैक इंक से ही साइन करना है। और जो भी आपको भरना है ये आपको आ, सब कैपिटल लेटर में भरा भरना है, मतलब बड़े अक्षरों में भरना है, ठीक है। और जहाँ भी आपको फ़ोटो लगाना है वह फ़ोटो गम से इसे चिपका दीजिए वहाँ पे, ठीक है। स्टेपल आपको नहीं करना है, स्टेपल करने से वो स्कैन करने में ख़राब हो जाता है, इसलिए आपको स्कैन मतलब जो भी फ़ोटो लगाना है वो आपको गम से लगाना है। और सारी चीज़ें भरने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको ज़रूरी नहीं है या आपके केस में एप्लीकेबल नहीं है तो आप उसे खाली छोड़ सकते हैं। जो आपको ज़रूरी है आप वही भरिए, ठीक है। फॉर्म में देखिए हर जगह स्टार मार्क दिया हुआ है, तो जो स्टार मार्क होता है वो कंपलसरी होता है, वो आपको भरना ही है, बाकी चीज़ें आप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। और अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि मैं इस तरह से बैंकिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो
चलिए फॉर्म को भरना शुरू करते हैं। ये फॉर्म का जो है हमारा पार्ट वन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पार्ट वन लिखा हुआ है, ठीक है। एक कस्टमर इन्फॉर्मेशन फॉर्म है, सीआईएफ का फॉर्म है। इसके बाद सेकंड पार्ट होगा एक जो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म का होगा। तो ये पार्ट वन पहले हम भर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको आज का डेट लिख देना है, ठीक है। जिस डेट में भी आप ये फॉर्म ब्रांच में जमा करेंगे उसका डेट यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ ब्रांच का नाम, जिस यूनियन बैंक का, जिस ब्रांच में भी आप अपना अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं उस ब्रांच का नाम यहाँ पे आप लिख देंगे, जिस ब्रांच में आप ये अकाउंट जमा कर रहे हैं फॉर्म। उसके बाद ये सारा चीज़ जो है आपका कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर, ये सारा ऑफिस यूज के लिए है, अभी आप इसे खाली छोड़ दीजिए। यहाँ अकाउंट टाइप है, अकाउंट टाइप में आप नॉर्मल पे टिक करेंगे, ठीक है। अगर आप स्मॉल अकाउंट या माइनर के लिए अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं तो आप ये सब कर सकते हैं, नहीं तो जनरल के लिए आप यहाँ पे नॉर्मल में टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन टाइप दिया हुआ है, तो एप्लीकेशन टाइप में आप न्यू में टिक करेंगे, ठीक है। नया अकाउंट खुलवा रहे हैं तो न्यू में टिक करेंगे। उसके बाद हम नीचे नीचे चलते हैं पर्सनल डिटेल के लिए। देखिए अब हमें यहाँ पे पर्सनल डिटेल भरना है। यहाँ पे सबसे पहले नेम है, ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है सेम एज आईडी प्रूफ। जो भी आप आईडी प्रूफ दे रहे हैं लाइक पैन कार्ड या आधार कार्ड, उसमें जो आपका सटीक नाम है वही नाम आपको यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले फर्स्ट नेम लिख देना है इधर, ठीक है। उसके बाद अगर आपका कुछ मिडिल नेम है तो यहाँ पे मिडिल नेम का जगह है तो आपको यहाँ पे मिडिल नेम देना है। अगर मिडिल नेम नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको लास्ट नेम भरना है, ठीक है। इधर आपको लास्ट नेम भरना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे अपना लास्ट नेम भर दिया।
यहाँ पे मैडन नेम दिया हुआ है, ठीक है। मैडन नेम होता है कि अगर शादी से पहले आपका कुछ और नाम था, ठीक है, जनरली ये लेडीज़ के केस में होता है कि शादी से पहले कुछ और नाम होता है और शादी के बाद वो टाइटल चेंज कर लेते हैं या सरनेम चेंज कर लेते हैं, तो शादी से पहले का जो आपका नाम था आप उधर इधर दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लेकिन ऊपर में जो आपको वही नाम देना है जो आपके आईडी कार्ड में है। तो अगर शादी से पहले आपका कुछ और नाम था तो आप इधर दे सकते हैं फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, ठीक है। और नहीं तो आप इसे खाली छोड़ दीजिए, ये कंपलसरी नहीं है। देखिए जहाँ पे भी ये स्टार मार्क दिया हुआ है इस तरह का, ये कंपलसरी आपको भरना है, और जहाँ पे स्टार मार्क नहीं है आप चाहें तो इसे छोड़ सकते हैं। अगर आपको आपके केस में एप्लीकेबल है तो आप भरिए, नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद तीसरा नंबर में यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ भरना है, ठीक है। आपका जन्म तिथि जो भी आपके आईडी कार्ड में है वो आप यहाँ पे भरेंगे, ठीक है। सबसे पहले डेट देंगे, उसके बाद मंथ और उसके बाद ईयर। फोर्थ नंबर में आपको जेंडर भरना है। अगर आप पुरुष हैं तो आप मेल में टिक करेंगे, अगर आप महिला हैं तो आप फीमेल में टिक करेंगे। उसके बाद फिफ्थ नंबर में चलते हैं, यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस दिया देना है। अगर आपका शादी हो गया है तो आपको मैरिड में टिक करना है, शादी नहीं हुआ है तो आपको अनमैरिड में टिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ सिक्स नंबर में नेम ऑफ, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप अगर फादर का नाम देना चाह रहे हैं तो आप फादर में टिक करेंगे, अगर आप मदर का नाम देना चाह रहे हैं, माँ का नाम देना चाह रहे हैं तो मदर में टिक करेंगे, या फिर आप अगर पति या पत्नी का नाम देना चाह रहे हैं तो आप स्पाउस में टिक करेंगे, ठीक है। तो जिसका भी आप नाम देना चाहते हैं उसमें टिक करके नीचे में आपको यहाँ पे नाम लिख देना है, ठीक है। उनका फर्स्ट नेम, इधर मिडिल नेम और यहाँ पे लास्ट का नाम। यहाँ पे एक चीज़ और लिखा हुआ है कि अगर आप पैन कार्ड नहीं दे रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आपको फादर का नाम ही लिखना है, और अगर आप पैन कार्ड दे रहे हैं तो फिर आपको कोई ज़रूरी नहीं, जिसका भी आप नाम देना चाहते हैं दे सकते हैं, ठीक है। तो आज का केस में पैन कार्ड तो लगभग हर किसी के पास ही होता है, तो आप यहाँ पे जिसका भी नाम देना चाहें आप दे सकते हैं। उसके बाद सेवन नंबर में यहाँ पे नंबर ऑफ डिपेंडेंट देना है कि आप पे कितने लोग आधारित हैं, ठीक है। मान लीजिए आपका शादी हो गया है और आपकी वाइफ जो है वो घर में ही रहती हैं, हाउस वाइफ हैं, तो आप पे एक डिपेंडेंट यहाँ पे आप हो सकता है, आप लिख सकते हैं। और अगर मान लीजिए आपके बच्चे हैं एक दो साल के, तो वो भी अगर आप पे डिपेंडेंट हैं तो आप इस तरह से टोटल जोड़ के कितने आप पे लोग आधारित हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और अगर आप पे कोई भी आधारित नहीं है तो आप यहाँ पे जीरो जीरो भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप इलिटरेट हैं, मतलब क्या आप पढ़े लिखे नहीं हैं। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो आप यहाँ यस में टिक करेंगे, और अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आपको यहाँ पे नो में टिक करना है। इनकेस आप अगर पढ़े लिखे नहीं हैं और आप अगर यस में टिक करते हैं तो फिर यहाँ पे आपको एक आइडेंटिफिकेशन मार्क्स देना पड़ेगा। जो भी कोई भी एक आ, मतलब पहचान का चिन्ह देना है जिससे आप इजीली पहचाने जा सके, लाइक कहीं पे फेस पे कोई कट का मार्क है या फिर कोई दाग वाग है तो आप दे सकते हैं यहाँ पे। और अगर आप अगर पढ़े लिखे हैं तो आपको यहाँ पे नो में टिक करके ये सब छोड़ देना है, ऐसा भरने की ज़रूरत नहीं है आपको।
नाइन्थ नंबर में यहाँ पे आपको नेम ऑफ गार्जियन देना है, लेकिन ये माइनर के लिए, अगर जिसका अकाउंट खुल रहा है वो अठारह साल से छोटे हैं तो यहाँ पे एक गार्जियन का नाम देना है और गार्जियन से क्या रिलेशन है वो इधर देना है। और अगर अठारह साल से आप बड़े हैं तो फिर ये आपको भरने का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे नेशनलिटी देना है, अगर आप इंडियन हैं तो आप इंडियन में टिक करेंगे, इंडियन के अलावा कोई आप और देश के हैं तो फिर आपको यहाँ पे अदर में टिक करके यहाँ पे कंट्री का नाम देना है। यहाँ सिटीजनशिप लिखना है, ठीक है, हमारा सिटीजनशिप इंडिया का है तो यहाँ पे आपको इंडिया लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप दिया हुआ है, ठीक है, कि आप क्या काम करते हैं। यहाँ पे तीन तरह का दिया हुआ है। अगर आप किसी सर्विस में हैं तो आपको सर्विस में टिक करना है, ठीक है। सर्विस में क्या है आपका, स्टेट गवर्नमेंट में है, सेंट्रल गवर्नमेंट में है, पब्लिक में है, या फिर डिफेंस में है, या पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में है, जिसमें भी है आप टिक कर सकते हैं। अगर आप सर्विस नहीं करते हैं तो आप इसे खाली छोड़ दीजिए। अगर कोई बिजनेस है तो फिर आपको इसमें से चूज़ करना है कि आप किस तरह का बिजनेस करते हैं। और अगर इसमें भी नहीं है तो फिर अदर प्रोफेशन में अगर मान लीजिए आप हैं कोई मेडिकल प्रोफेशन में हैं तो आप इधर कर सकते हैं। अगर हाउसवाइफ हैं तो आपको यहाँ टिक करना है, और स्टूडेंट हैं तो आपको इधर टिक करना है। मान लीजिए आप अगर खेती बाड़ी करते हैं, फार्मर हैं, तो आपको एग्रीकल्चर में यहाँ टिक करना है। तो इस तरह से आपके केस में जो भी आप जो भी करते हैं आपको इन, इस, इन सारा में से चूज करके आपको यहाँ पे लिख देना है। और इसके अलावे जो भी यहाँ पे स्पेसिफाई किया हुआ है इसके अलावे कुछ आप हैं तो यहाँ पे आप नॉट कैटेगराइज में यहाँ टिक करके इधर भी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको तेरह नंबर में ऑर्गेनाइजेशन का नाम देना है, ठीक है, कि आप किस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, और भी अगर आप बिजनेस करते हैं तो किस तरह का बिजनेस करते हैं और आपका क्या पोस्ट है इधर आपको देना है। लेकिन ये सब कंपलसरी नहीं है, तो आप चाहें तो इसे छोड़ सकते हैं। चौदह नंबर में यहाँ पे आपको एनुअल इनकम पूछा जा रहा है कि आप सालाना कितना कमाते हैं। ये एग्जैक्ट वैल्यू लिखने का ज़रूरत नहीं है, आप मोटा-मोटा जोड़ के यहाँ पे लिख सकते हैं जो भी आपका है, ठीक है। यहाँ पे नेटवर्थ पूछा जा रहा है, ये भी कंपलसरी नहीं है, तो आप इसे चाहें तो छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप लिख भी सकते हैं अपना, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट सिक्सटीन्थ नंबर में चलते हैं। यहाँ पे रिलीजन पूछा जा रहा है कि आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, तो आप जो भी हैं आप अपना टिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ कैटेगरी पूछा जा रहा है सत्रह नंबर में, अगर आप जनरल हैं तो इधर टिक करेंगे, ओबीसी, एसटी या एससी जो भी आप हैं यहाँ टिक कर सकते हैं। पर्सन विथ डिजेबिलिटी, अगर आप किसी भी तरह के डिजेबिलिटी में आते हैं तो आप यस पे टिक करेंगे, और अगर आप नॉर्मल हैं, डिजेबिलिटी नहीं है आपका, तो आप नो में टिक करेंगे। नाइनटीन्थ नंबर में यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है कि आप कितने पढ़े लिखे हैं। अगर आप अप टू नाइन्थ क्लास हैं, टेंथ क्लास हैं तो इधर टिक करिए, अंडर ग्रेजुएट हैं तो यहाँ टिक करिए, या फिर ग्रेजुएट हैं तो इधर करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो इधर करेंगे। इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई स्पेशल क्वालिफिकेशन है तो आप इनमें से चूज करके लिख सकते हैं, और अगर आप नहीं पढ़े लिखे हैं तो आप इलिटरेट में यहाँ पे टिक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बीस नंबर में चलते हैं।
यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि please tick the applicable box. अगर आप पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन में आते हैं या फिर उससे कोई रिलेशन रखते हैं तो आप इधर टिक करेंगे, नहीं तो आप सीधा नन में टिक कर सकते हैं। ठीक है, जनरल केस में नन में आप सीधा टिक कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे दिया हुआ है कि पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन में कौन-कौन आते हैं। ठीक है, head of a state, governments, senior politicians, senior governments, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी ऑफिशियल्स, ये सब है। ठीक है, तो ये अगर आप इनमें से कोई नहीं है तो आपको सीधा यहाँ पे नन में टिक करना है। उसके बाद 21 नंबर में यहाँ पे अगर आप, आपको यहाँ पे यस में टिक करना है। ठीक है, ये अगर मान लीजिए कोई ऐसे लोग हैं जो कि इंडिया के बाहर भी रहते हैं और वहाँ पे आ, किसी तरह का टैक्स वगैरह देते हैं तो उनके लिए यहाँ पे नोप करना है और यहाँ पे फटका डिटेल है, इसी फॉर्म में अटैच फटका डिटेल है वो भरना है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आपको यस में टिक करके इसे छोड़ देना है, ऐसा भरने का ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आप यहाँ पे यस में टिक कर दीजिए। 22 नंबर में यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर आपको देना है, तो जो भी आपका पैन कार्ड का नंबर है आप यहाँ पे दे देंगे। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो इसी फॉर्म में फॉर्म 60 अटैच है, वो आपको भरना है। ठीक है, ये हमारा पर्सनल डिटेल पूरा हो गया। अब हम कॉन्टैक्ट डिटेल में चलते हैं। ठीक है, ये हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल है। यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे प्लस नाइन वन लिख देना है और यहाँ आपको मोबाइल नंबर लिखना है। ठीक है, 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। आपके पास जो अगर ईमेल आईडी है तो आपको ईमेल आईडी यहाँ पे लिख देना है। अगर ईमेल आईडी आपके पास नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। अगर आपके पास कोई लैंडलाइन का नंबर है, ठीक है, ऑफिस का, तो आप इधर लिख सकते हैं, और अगर आपके घर का अगर लैंडलाइन का नंबर है तो भी आप इधर लिख सकते हैं। तो ये हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल हो गया। अब हम प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में चलते हैं। यहाँ पे आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी आइडेंटिटी देना है। आप यहाँ सबसे पहले यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप कौन सा आइडेंटिटी कार्ड देना चाहते हैं। अगर आप पासपोर्ट देना चाह रहे हैं तो यहाँ टिक करिए, वोटर आईडी कार्ड देना चाह रहे हैं तो यहाँ पे टिक कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए यहाँ, और अगर आप आधार कार्ड देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो भी आप आईडी कार्ड दे रहे हैं उसका आईडी कार्ड का नंबर आपको यहाँ लिखना है। यहाँ पे लिखना है कौन आपको इशू किया है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या यू आई डी ए आई। अगर आप वोटर आईडी कार्ड दे रहे हैं तो ई सी आई यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ इशू डेट, कब आपको ये इशू हुआ है आप यहाँ पे लिखिए, और एक्सपायरी डेट आपको यहाँ पे लिखना है। ठीक है, जनरली ये पासपोर्ट वगैरह केस में होता है कि उस पर एक्सपायरी डेट भी लिखा हुआ होता है, तो आप यहाँ लिख सकते हैं। अगर आप जो आईडी कार्ड दे रहे हैं उसमें आपका एक्सपायरी डेट नहीं लिखा हुआ है तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। अब हम नीचे चलते हैं यहाँ पे एड्रेस डिटेल में। ठीक है, यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि एड्रेस जो है वो आपका करंट एड्रेस है या परमानेंट एड्रेस है। ठीक है, अगर आपका करंट एड्रेस है तो आप करंट में टिक करिए, और अगर वो परमानेंट एड्रेस है तो आप परमानेंट में टिक कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद पूछ रहा है कि जो आप एड्रेस दे रहे हैं ये रेसिडेंशियल एड्रेस है या बिजनेस एड्रेस है, तो जो भी आपका है आप टिक कर दीजिए। मेरा ये रेसिडेंशियल एड्रेस है तो हम यहाँ पे रेसिडेंशियल में टिक करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर एड्रेस है, यहाँ पे दो लाइन दिया हुआ है, ये दोनों लाइन में आपको पूरा एड्रेस आपका दे देना है। ठीक है, लाइक आपका विलेज का नाम है तो विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस, पुलिस स्टेशन जो भी है, ठीक है। मान लीजिए आप शहर में रहते हैं तो आपका road number, house number, building, जो भी अपार्टमेंट है वो पूरा डिटेल आप यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। सही से जो भी आपका एड्रेस है वो आपको यहाँ पे भर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी का नाम या विलेज का नाम देना है। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम यानी जिला का नाम आपको देना है। यहाँ पे आपको राज्य का नाम अपना भर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पिन नंबर सही सही दे देना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको कंट्री का नाम लिख लेना है। तो इस तरह से पूरा आपको एड्रेस भर लेना है। उसके बाद हम ई में चलते हैं। यहाँ पे अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस कुछ अलग है, ठीक है, जो आप ऊपर में एड्रेस दिए हैं इससे अलग है, तो आप फिर आपको यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस देना है, ठीक है। और अगर ये एड्रेस सेम है जो आप ऊपर में भरे वही आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है या परमानेंट एड्रेस वही है, तो आप यहाँ पे सेम एज करंट या परमानेंट एड्रेस में टिक करके इसे खाली छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर दोनों एड्रेस आपका अलग-अलग है तो फिर आपको यहाँ पे भी टिक करके यहाँ पे भरना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग है तो यहाँ आप कॉरेस्पॉन्डेंस में टिक करके यहाँ एड्रेस भर देंगे, ठीक है। ये अगर आपका परमानेंट एड्रेस है, लोकल एड्रेस आपका अलग है, तो आप लोकल में टिक करके यहाँ पे भर देंगे। तो इस तरह से अगर आपका दो एड्रेस है तो आप दोनों जगह भर सकते हैं, लेकिन एक ही एड्रेस है तो आप यहाँ पे सेम करके इसे खाली छोड़ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एफ में देखिए कुछ एडिशनल डिटेल है। अगर मान लीजिए कि आप करंट एड्रेस या लोकल एड्रेस कुछ दे रहे हैं तो उसके लिए कुछ आपको यहाँ पे प्रूफ देना पड़ेगा, ठीक है। क्या दे सकते हैं आप, यूटिलिटी बिल, पीपीओ या म्यूनसिपलिटी या टैक्स रिसिप्ट है, ठीक है, तो आप दे सकते हैं, या फिर सेल्फ डिक्लेरेशन भी दे सकते हैं, या फिर और भी जो भी यहाँ पे दिख बहुत सारा चीज़ लिखा हुआ है आप देख सकते हैं। जो भी आपके पास अगर कुछ है तो आप यहाँ पे देना पड़ेगा आपको। यहाँ पे वो डॉक्यूमेंट नंबर देना है जो आप दे रहे हैं, और यहाँ पे डेट लिखना है, ठीक है। इन केस अगर आप कोई ऐसा एड्रेस यहाँ पे दे रहे हैं जो कि जो कि आपका जो एड्रेस प्रूफ है उससे अलग है, तो फिर आपको ये देना है, नहीं तो आपको देने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हम नीचे चलते हैं। यहाँ पे कुछ डिक्लेरेशन का अंडरटेकिंग है, ठीक है। यहाँ पे आपको यस पे टिक करना है। यहाँ पे आपको एक रिसेंट का एक फ़ोटो गम से पेस्ट करना है, ठीक है, स्टेपल नहीं करना है आपको। यहाँ पे आपको साइन करना है, यहाँ पे जगह का नाम देना है और यहाँ आपको डेट लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका आ, मतलब आप अगर आधार कार्ड वगैरह देते हैं तो यह ऑथेंटिकेट किया जाएगा, ठीक है, और उसके लिए ओटीपी वगैरह भी आपको आएगा, इससे आप सहमत हैं, ठीक है। और जो भी टर्म्स कंडीशन है वो आप एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। आप ये तीनों टर्म्स कंडीशन को आप एक बार पढ़ सकते हैं, ठीक है। हम नीचे नीचे चलते हैं। ये फॉर ऑफिस यूज लिखा हुआ है तो इसे आप पूरा खाली छोड़ दीजिए। Account opening form for individual part two है, जैसा मैंने बोला था वो अभी तक हम जो भर रहे थे कस्टमर इन्फॉर्मेशन फॉर्म है, नया अकाउंट खोलते समय वो भी भरना कंपलसरी होता है। ये अब हमारा अकाउंट ओपनिंग फॉर्म है, यानी पार्ट टू है। इसमें भी सबसे पहले हम यहाँ पे डेट लिख देंगे, जिस दिन हम ये फॉर्म जमा कर रहे हैं उसका डेट लिख देंगे। उसके बाद ये सारे जगह ऑफिस स्विच के लिए है तो हम इसे खाली छोड़ देते हैं। यहाँ पे आपको टाइप ऑफ अकाउंट देना है, तो यहाँ पर यहाँ सेविंग अकाउंट खुलवा रहे हैं तो सेविंग अकाउंट में टिक करेंगे। इसके अलावा जो भी है स्मॉल अकाउंट, करंट अकाउंट ये सब है तो आप इस सबको देखने का जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे चुपचाप सेल्फ में टिक कर दीजिए। और मोड ऑफ ऑपरेशन में आप यहाँ पे सेल्फ में टिक करिए। अगर सिंगल अकाउंट है तो सिर्फ सेल्फ ही रहेगा। अगर आप ज्वाइंट अकाउंट वगैरह खुलवा रहे हैं तो ये सब ज्वाइंट के लिए कि आइदर सर्वाइवर, मतलब दोनों में से कोई भी अकाउंट ऑपरेट कर सकता है, यहाँ ज्वाइंटली है तो दोनों मिलके ही ऑपरेट कर सकता है, ये सब है। लेकिन ये सब सिर्फ ज्वाइंट अकाउंट के लिए। अगर आप सिंगल अकाउंट खुलवा रहे हैं तो आपको सिर्फ सेल्फ में टिक करना है। उसके बाद अब हमसे पूछा जा रहा है सर्विस रिक्वायर्ड, आपको जो भी है इसमें से जो भी आपको चाहिए आपको यस करना है और जो नहीं चाहिए आपको नो करना है। ठीक है, चलिए हम एक एक करके देखते हैं। यहाँ पे सबसे पूछ-, पहले पूछा जा रहा है एटीएम कम डेबिट कार्ड। अगर आप, अगर आपको एटीएम कार्ड चाहिए तो आप यहाँ यस में टिक करेंगे और नहीं चाहिए तो आप नो में करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आपको एटीएम कार्ड पे नाम कैसा चाहिए तो आप अपना यहाँ पे नाम दे दीजिए। ठीक है, ये इसलिए पूछा जा रहा है कि कभी-कभी नाम जो होता है 20-25, अ, कैरेक्टर का होता है जो कि एटीएम कार्ड पे नहीं आ सकता है। ठीक है, 15-16 कैरेक्टर तक ही आता है, तो आप शॉर्ट नाम करके यहाँ पे लिख सकते हैं, मतलब अपना मिडिल नेम हटा के भी लिख सकते हैं। तो जो भी आपको नाम चाहिए कार्ड पे आप यहाँ अपना नाम दे देंगे। अगर ये ज्वाइंट अगर अकाउंट अगर खुलवा रहे हैं तो फिर दोनों को अगर एटीएम चाहिए तो आप दोनों में यस कर सकते हैं, लेकिन सिंगल है तो आप सिर्फ फर्स्ट वाले में, फर्स्ट एप्लीकेशन में टिक करेंगे, अपना नाम लिखेंगे और सेकंड वाला आप खाली छोड़ दीजिए। यहाँ पे कार्ड टाइप लिखने के लिए बोला जा रहा है कि आपको रुपे कार्ड चाहिए, वीज़ा चाहिए या मास्टर चाहिए, तो आपको जो भी चाहिए आप यहाँ एक में, किसी एक में टिक कर देंगे। अब यहाँ सेकंड में पूछा जा रहा है कि अगर आपको चेकबुक चाहिए तो आप येस में टिक करिए, नहीं चाहिए तो आप नो में कर सकते हैं। ठीक है, इंटरनेट बैंकिंग अगर, अगर आपको चाहिए तो आप यस करिए, नहीं चाहिए तो आप नो कर सकते हैं। एसएमएस अलर्ट अगर आपको चाहिए अपने मोबाइल नंबर पे तो आप यस कर दीजिए, नहीं चाहिए तो नो कर दीजिए। फ़ोन बैंकिंग अगर आपको चाहिए तो यस करिए, नहीं चाहिए तो नो कर दीजिए। ठीक है, मोबाइल बैंकिंग दूसरी तरह से। पासबुक अगर आपको चाहिए अपने अकाउंट में तो आप यस करिए, नहीं तो आप नो कर सकते हैं। और अगर आपको ईमेल में अपना स्टेटमेंट चाहिए तो भी आप रिक्वायर्ड में टिक कर सकते हैं, और नहीं चाहिए तो नॉट रिक्वायर्ड में टिक कर सकते हैं। नीचे चलते हैं। ये जो हमारा पार्ट है डी, ये फिक्स्ड डिपॉजिट के लिए है तो हम इसे खाली छोड़ देंगे। ये आपका फ्लेक्सी या ऑटो स्वैप है तो इसे भी आपको भरने का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे रिकरिंग डिपॉजिट के लिए है तो ये भी आप छोड़ दीजिए। ठीक है, हम नेक्स्ट पेज में चलते हैं। ये हमारा नॉमिनेशन का पेज है। ठीक है, इफ़ रिक्वायर्ड यहाँ पे दिया हुआ है D A one form nomination form. देखिए नॉमिनेशन भरना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि जब आपका डेथ हो जाता है तो जो भी आपके अकाउंट में पैसा है ये आपके नॉमिनी को मिलेगा, और अगर आप नॉमिनी नहीं दिए रहेंगे तो फिर बैंक को या, या फिर जो भी आपके लीगल हायर को है परेशानी होता है क्लेम सेटल करने में, तो आप नॉमिनी ज़रूर भरिए।
यहाँ पे आपको अपना नाम लिख लेना है, ठीक है, जिसका अकाउंट खोलना है उसका नाम यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको ब्रांच का नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अगर आप, आप चाहते हैं कि आपका जो पासबुक है उसमें आपका नॉमिनी का नाम है वो प्रिंट हो तो आपको यहाँ पे टिक करना है, ठीक है। नॉमिनी का नाम अगर आप चाहते हैं कि नॉमिनी का नाम पासबुक में प्रिंट हो तो आपको यहाँ पे टिक करना है, और नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्रॉस कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर अभी नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ दीजिए। यहाँ पे आपको नॉमिनी का नाम देना है, ठीक है, जिसे भी आप नॉमिनी रखना चाह रहे हैं उसका नाम यहाँ पे आप देंगे, ठीक है। और नॉमिनी का मोबाइल नंबर आप इधर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नॉमिनी से क्या आपका रिलेशन है वो आप यहाँ पे देंगे। मान लीजिए आपके फादर हैं तो फादर दे सकते हैं, आपके वाइफ या हस्बैंड है तो आप स्पाउस लिख सकते हैं। और यहाँ पे आपको देना है कि नॉमिनी का कितना एज है। इनकेस नॉमिनी अगर 18 साल से छोटा है तो फिर आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा नॉमिनी का, और नॉमिनी का एक गार्जियन अपॉइंट करना पड़ेगा तो गार्जियन का नाम इधर देना पड़ेगा और गार्जियन का कितना एज है और गार्जियन का क्या एड्रेस है इधर देना है। लेकिन अगर नॉमिनी 18 साल से बड़ा है तो फिर आपको ये डेट ऑफ बर्थ और ये गार्जियन वगैरह या एड्रेस लिखने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हम नीचे चलते हैं। यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे साइन करना है, ठीक है। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं, आप अगर थंब इंप्रेशन लगाते हैं तो फिर थंब इंप्रेशन भी लगा सकते हैं आप, और नहीं तो आपको यहाँ पे साइन करना है, ठीक है। और अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं, आप अगर थंब इंप्रेशन लगाते हैं तो यहाँ पे दो विटनेस का जगह है, ये दो विटनेस भी आपको भरना पड़ेगा, ठीक है। दो विटनेस का नाम, साइन और उनका एड्रेस। लेकिन अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आपको यहाँ पे साइन कर देना है और ये आपको दो विटनेस देने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपको डेट लिखना है और यहाँ जगह का नाम लिख देना है। कभी-कभी क्या होता है कि कोई लोग नॉमिनी नहीं देना चाहते, अगर आप नॉमिनी नहीं देना चाहते हैं तो फिर आपको यहाँ पे टिक करना है और इधर आपको साइन करना है। लेकिन अगर आप नॉमिनी दे देते हैं तो फिर ये आपको टिक करने का ज़रूरत नहीं है, इधर साइन करने का भी ज़रूरत नहीं है, आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। यहाँ पे फिर से आपको जगह का नाम देना है और यहाँ पे आपको डेट देना है और यहाँ पे साइन करना है, ठीक है। ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको साइन कर देना है। ये ऑफिस यूज के लिए है तो हम इसे खाली छोड़ देंगे, ठीक है। ये हमारा कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है फॉर डिपॉजिट अकाउंट, तो आप इसे पढ़ सकते हैं और पढ़ने के बाद पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे साइन कर देना है, ठीक है। ये फिर हमारा कुछ सेविंग बैंक रूल है, आप इसे भी पढ़ सकते हैं और फिर आपको यहाँ पे साइन कर देना है, ठीक है। तो ये हमारा नॉर्मली जो नॉर्मल जो फॉर्म होता है कंप्लीट हो गया। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो ये फॉर्म 60 है, जैसा मैंने बोला था ये फॉर्म 60 आपको भरना पड़ेगा। लेकिन अगर आप पैन कार्ड दे रहे हैं तो फिर ये फॉर्म 60 आपको भरने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हमारा कुछ लिस्ट है ऑफिशियली वैलिड जो डॉक्यूमेंट होता है उसका कि कौन-कौन सा आप आईडी कार्ड में आप क्या-क्या दे सकते हैं और एड्रेस प्रूफ में आप क्या-क्या दे सकते हैं, इधर लिस्ट पूरा दिया हुआ है, आप चाहें तो इसे देख सकते हैं।
ठीक है, ये हमारा माइनर के लिए है। अगर आप 18 साल से छोटे का अकाउंट खुलवा रहे हैं तो आप इसे भर दिए और नहीं तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। ठीक है, ये हमारा फटका डिक्लेरेशन है तो ये भी आपको खाली छोड़ देना है, ये भरने का ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है, तो इस तरह से पूरा फॉर्म ये कंप्लीट हो गया। तो इस तरह से पूरा फॉर्म भर के आप भी अपना अकाउंट का जो फॉर्म है ये अपने ब्रांच में जमा कर सकते हैं। इसके साथ जो भी आप आईडी कार्ड दे रहे हैं, लाइक एड्रेस प्रूफ और आईडी कार्ड जो आप दे रहे हैं, वो आपको पूरा पैन कार्ड साथ में पूरा लेके ओरिजिनल प्लस जेरोक्स दोनों आपको लेके जाना है और ब्रांच में आपको जमा कर देना है। और इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा फ़ोटो भी आप ले लीजिए, क्योंकि इसमें फॉर्म में सिग्नेचर कार्ड नहीं है तो आपको एक अलग से सिग्नेचर कार्ड मिलेगा, तो उसमें भी आपको फ़ोटो लगाना पड़ेगा। ठीक है, और इनिशियल डिपॉजिट जो भी आप पैसा जमा करना चाह रहे हैं अकाउंट के साथ, वो सारा लेके आप ब्रांच में जमा कर दीजिए। ब्रांच अगर आपका फॉर्म एक्सेप्ट कर लेती है तो उसके लगभग एक सप्ताह के अंदर आपको अकाउंट खुल जाएगा आपका। ठीक है, और अगर अभी भी आपको अकाउंट का फॉर्म या भरने में कोई परेशानी आ रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको पूरी कोशिश करेंगे कि हम आपका हेल्प कर सकें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल banking beats को सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you.